इलेक्ट्रोल बॉन्ड मामले में SBI ने पूरा डेटा चुनाव आयोग को मंगलवार शाम साढ़े पांच बजे सौंप दिया। बेंच एंड बांच ने एक्स पर जानकारी दी कि चुनाव आयोग ईसी इस पूरे डेटा को 15 मार्च तक अपलोड कर देगा। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। चुनाव आयोग इलेक्ट्रल बॉन्ड की खरीद को भी सार्वजनिक करेगा, जो अब तक केवल सीलबंद लिफाफे में supreme court में जमा किए गए थे। 11 मार्च को supreme court ने बैंक को फटकार लगाई थी और 12 मार्च शाम तक ये डेटा सबको निर्देशन दिए गए थे कि इस डेटा को डिटेल किया जाएगा। वहीं इलेक्ट्रल बॉन्ड मामले में supreme court बार एसोसिएशन ने राष्ट्रपति को चिट्ठी भी लिखी थी। इसमें कहा गया था कि सरकार राष्ट्रपति के जरिए कानूनी राय हासिल कर कर अब तक supreme court के फैसले पर अमल ना हो। इसके साथ ही कल सीजीआई ने SBI से पूछा था कि 26 दिन में आपने क्या किया। इसके साथ ही इलेक्ट्रल बॉन्ड की जानकारी देने से जुड़े इस केस में SBI की याचिका पर सोमवार 11 मार्च को supreme court ने करीब 40 मिनट तक सुनवाई भी की थी। SBI ने कोर्ट से कहा था कि बॉन्ड से जुड़ी सारी जानकारी हमें देने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके लिए हमें कुछ समय चाहते हैं। इस समय सीजीआई ने पूछा था कि पिछली सुनवाई 15 फरवरी से अब तक 26 दिनों में आपने क्या किया। supreme court की पांच जजों की संविधान पीठ ने फैसला सुनाते हुए कहा था कि SBI 12 मार्च तक सारी जानकारी का खुलासा करे, इलेक्शन कमीशन जारी जानकारी को इकट्ठा करे और 15 मार्च शाम 5 बजे तक इसे website पर पब्लिश करे। दरअसल supreme court ने पांच जजों की संविधान पीठ ने 15 फरवरी को इलेक्ट्रोल बॉन्ड की सेल्स पर रोक लगा दी थी। साथ ही SBI को 12 अप्रैल 2019 से अब तक के खरीद गए इलेक्ट्रोल बॉन्ड की जानकारी 6 मार्च तक इलेक्शन कमीशन को देने के निर्देशन भी दिए थे। 4 मार्च को SBI ने supreme court में याचिका लगाकर इसकी जानकारी देने के लिए 30 जून तक का वक्त भी मांगा था। इसके अलावा court association of democratic reforms ADR की उस याचिका पर भी सुनवाई की गई थी, जिसमें 6 मार्च तक जानकारी नहीं देने पर SBI के खिलाफ केस चलाने की मांग की गई थी। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।